जनपर संबल के कुड़ फतेगड थाना चेतर में बारिश से कमरे की छत गिनने से पिता पुत्री की मौत तहसिल दानने की आर्थिक सहायता की गोश्णा जनपर संबल के कुड़ फतेगड थाना चेतर में आज दो पहर विन मोसम बारिश के दोरान कमरे की छत गिनने से पिता पुत्री के मौत हो गई इस विशे में तैसिलदार मरोज कुमार सिंग ने बताया कि बनिया खेड़ा विकास की ग्रान पंचयात कोकावास के मजरा जगद नमें मेरतकों के परिजनों को सरकार की और से चार चाल लाग रुपे के मौाबजिय की भी घोशना की गई है वास में एक माकान की गाडर पत्री किनने से तो लोगों की मोत हुई है क्या पूरा मामला है आएसा है जरसा भी बेमौसम बारिश हो गई है कुछ जाड़ा बारिश हो गई की थोड़ी जिर के लिए तो उसमें फोकावास में एक रामवतार पुत्र इश्वरी थे उनका रियाशी मकान था उसके छट में जो गाडर पतिया थी वो गिर गई और उससे वो और उसकी उनकी पुत्री थी इसका नाव गुंगा था इंग दोनों की मूत्यू मौके पर ही हो गई है आठरपट अंदसर पर गिर जानने साथ क्योंकि अति विष्टी से यह अचना घटित हुई है भारिश के कारण तो उनको जो है मकान की छती के विशय में भी सहायता दे है और साती साथ उनकी मानों मृत्तियू हुई है दो मृत्तियू के लिए उनको उनके जो इमेडियेट उनकी एक पत्मी है दो लड़के भी है तो उनकी पत्मी के एकांट में चार लाख राम अवतारी के लिए और चार लाख गंडा के इंदिशी वनगे पार के पुल आठ लाख रूपय सरकार की तरब से वनके देवी आबदा की सहायता दीजाए इसके लिए हम लोग उनकी प्ति सब्सक्राइब तो नहीं हुआ गायल कोई नहीं यही दो लोग थे खाना खा करके उठे थे उसी समय इनके सब्सक्राइब गिरपड़ा अचानक भरवरा के यही दो थे ही घर में इनकी पत्मी पंजाब में फसी हुई है इसी पर लॉगडाउन के कारण उन्हें पुत्र भी मह टे लड़का ओजर ब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब में अगर्साद रेहिए है इसी मकान था उसके में एक जाये पैसे प्रति प्रत्याद्व चलिए कि मुंत है जात्याद कि थे थे थे,